Good morning, good afternoon and good evening, जो भी जिस समय लेक्चर देख रहा है। नाउ आज हम Goods & Service Tax का चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट का सेकेंड लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हमने Reverse Charge को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने एक चैप्टर लिया, एक क्लास ले ली थी जहां हमने Reverse Charge की जितनी भी सर्विसेज थी उनका एक ब्रीफली डिस्क्राइब कर लिया था। यहाँ पे हम उन्हें डिटेल में चार्ट के थ्रू एनालाइज करेंगे और समझेंगे कि Reverse Charge में किस तरीके से कैलकुलेशन होता है और किस तरीके से हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं Reverse Charge को समझाने से पहले, यानी कि सर्विसेज को समझाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि Reverse Charge होता किस तरीके से और ये वर्क किस तरीके से करता है। तो देखिए, दो पार्टीज होती है, एक होता है सप्लायर और एक होता है रिसिपेंट। ये सब आपको पता है कि सप्लायर कौन होता है, जो गुड्स और सर्विसेज प्रोवाइड करता है, और रिसिपेंट कौन होता है, जो उनको लेता है, ठीक है, आ, उन गुड्स और सर्विसेज का उपयोग करता है, उपभोग करता है। नो, जो सप्लायर जो गुड्स और सर्विसेज की Supply करता है रिसिपेंट को, तो इस पर जो भी जीएसटी आता है, यानी कि वो अनेक Supply अनेक रिसिपेंट को करेगा, तो जितना भी उसके पास आता है मंथ एंड के अंदर, उसे उस सब पे जीएसटी कैलकुलेट करना पड़ता है और गवर्नमेंट को वो जीएसटी पे करना पड़ता है, ठीक है। मान लीजिए लेट से कि फिफ्टी थाउजेंड अगर हमारा वैल्यू है और उस पर बारह परसेंट के हिसाब से जीएसटी है, तो सिक्स थाउजेंड जीएसटी कैलकुलेट किया जाएगा और इस सिक्स थाउजेंड पे किया जाएगा गवर्नमेंट को, ठीक है। सप्लायर इसको गवर्नमेंट को पे करेगा। हर एक कंडीशन, हर एक चीज़, जो भी रूल्स वगैरह है पेमेंट करने का, वो सप्लायर फॉलो करेगा और सप्लायर को पे करना है। लेकिन जैसे ही हम बात करते हैं Reverse Charge में, यानी कि Reverse Charge की जो गुड्स और सर्विसेज है, वहाँ पे क्या होता है कि सप्लायर ने पे किया, सॉरी सप्लायर ने Supply किया फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का माल। अब रिसिपेंट की ये लाइबिलिटी है कि वो ये डिटरमाइन करे क्या इस पर जीएसटी लगता है, हाँ, तो उस जीएसटी लाइबिलिटी को कैलकुलेट करना और टाइमली गवर्नमेंट को पेमेंट करना सप्लायर रिसिपेंट का काम हो जाता है गवर्नमेंट को। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि अल्टीमेटली जो रिसिपेंट है वो ही पूरे जीएसटी का भार उठा रहा है, चाहे वो सप्लायर को पे करे या फिर डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करे। सिक्स थाउजेंड लगने रिसिपेंट के ही हैं, सप्लायर अपनी जेब से पे नहीं करता है। लेकिन यहाँ दो सिचुएशन आ जाती है, रिसिपेंट या तो सप्लायर को पे करे और सप्लायर गवर्नमेंट को पे करे, या फिर रिसिपेंट डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे कर दे। तो ऐसी कुछ गुड्स और सर्विसेज नोटिफाई की गई है जहां रिसिपेंट को डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है, सप्लायर का इसमें कोई रोल नहीं होता है। सप्लायर अपनी Supply करेगा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की और फिर वो फ्री हो जाएगा, उसको कोई लेना देना नहीं है, उस पर जीएसटी पे किया नहीं किया, उसने क्या किया, उसको कोई लेना देना नहीं है, वो लोग की तरफ से फ्री हो गया है। अब रिसिपेंट की लाइबिलिटी है कि वो सिक्स थाउजेंड यानी कि जो जीएसटी कैलकुलेट किया गया है वो गवर्नमेंट को पे करे। तो आपको I hope कि समझ में आ गया होगा Reverse Charge कैसे होते हैं। यहाँ पे गुड्स आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सर्विसेज में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसमें काफ़ी एक्सेप्शंस है और काफ़ी ज़्यादा उसमें एनालाइज करने की ज़रूरत पड़ती है। हमने गुड्स और सर्विसेज का एक बार ब्रीफली डिस्कशन कर लिया था। यहाँ हम आगे उनको चार्ट में एनालाइज करेंगे, जितनी भी हमारी सोलह सत्रह अठारह सर्विसेज थी उन सबको।
ताकि आपको और ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके। चलिए शुरू करते हैं ये वाला लेक्चर। आई होप आपको ये काफ़ी पसंद आएगा। बट इससे पहले मैं आपका रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ साथ बेल आइकन भी अगर आप प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए तो ज़रूरी रहेगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो लेक्चर। सबसे पहले जो सर्विस हमने देखी थी वो थी goods transport services by goods transport agency. अब अगर कभी भी गुड्स ट्रांसपोर्ट सर्विसेज दी जाती है बाई जी टी ए, ठीक है, तो यहाँ पे ये याद रखिएगा अगर बाई रेलवे दी जा रही है तो वो अलाउ नहीं होगा, या फिर वहाँ पे अगर कुरियर के द्वारा दी जा रही है तब भी वो rcm में फॉल नहीं करेगा। केवल और केवल जब G T A goods transport agency के द्वारा ही गुड्स ट्रांसपोर्ट सर्विस दी जा रही है तब ही rcm के अंदर आएगा। अब अगर हम बात करें, जी टी ए के पास एक ऑप्शन है कि अगर वो चाहे तो अपने कस्टमर या अपने रिसिपेंट के ऊपर ये बर्डन ना डालते हुए खुद से ये बर्डन ले ले और बोले कि मैं बारह परसेंट में टैक्स पे कर दूंगा गवर्नमेंट को, ठीक है, तो या तो वो ये कर सकता है या फिर जी टी ए ये अवेल ना करे तब जीएसटी की जो लाइबिलिटी है वो सामने वाले पर्सन पे आ जाएगी और वो पाँच परसेंट की लाइबिलिटी आएगी। अब यहाँ पे आगे अगर हम पढ़े तो जब rcm की लाइबिलिटी आएगी, अब अगर जीटीए मान लीजिए Supply करता है टू अनरजिस्टर्ड पर्सन को और टू रजिस्टर्ड पर्सन को, तो अगर रजिस्टर्ड पर्सन को Supply करता है तो यहाँ पे rcm आ जाएगा, क्योंकि मैंने जहाँ जहाँ रेड कलर लिया है वहाँ वहाँ मतलब कि rcm की लाइबिलिटी आ रही है। तो अगर रजिस्टर्ड पर्सन को जीटीए Supply करता है तो सीधा rcm आ जाएगा। वहीं अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन को किया जाता है तो वहाँ पे फिर से दो भाग में कैटेगराइज किया जाएगा, पहला है स्पेसिफाइड पर्सन और सेकंड नंबर है अदर्स। तो अगर स्पेसिफाइड पर्सन को ये चीज़ Supply की जा रही है तब वहाँ पे जीएसटी की लाइबिलिटी आ जाएगी rcm के अंदर, और अगर किसी और पर्सन को किया जा रहा है तो rcm में लाइबिलिटी नहीं आएगी। यानी फिर यहाँ पे क्या होगा वो चीज़ हम एग्जाम्पशन चैप्टर में देखेंगे। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जब भी हम कोई चीज़ें पढ़ रहे हैं तब हमें आगे के चैप्टर्स के बारे में नहीं सोचना है। अगर आपने पढ़ लिया है तो यहाँ पे आपको केवल इतना सोचना है कि rcm में लाइबिलिटी नहीं आएगी। आगे क्या होगा, जब मैं एग्जाम्पशन पढ़ाऊंगा तब यहाँ से बाकी के चैप्टर्स को भी लिंक करके दिखा दूंगा। आगे देखते हैं सेकंड नंबर पे सर्विसेज, लीगल सर्विसेज। अब लीगल सर्विस के अंदर क्या होता है, जैसे जो लॉयर वगैरह की सर्विसेज है तो वहाँ पे दो चीज़ें वापस से आ जाती है। एक है आप नॉन बिजनेस एंटिटी को दे रहे हो, अनरजिस्टर्ड या रजिस्टर्ड से यहाँ कोई मतलब नहीं है। अगर आप नॉन बिजनेस एंटिटी को ये सर्विसेज दे रहे हो तो Reverse Charge नहीं आएगा। वहीं अगर आप बिजनेस एंटिटी को दे रहे हो तो यहाँ पे Reverse Charge आ जाएगा और Reverse Charge आने की वजह से बिजनेस एंटिटी उस पर जीएसटी का पेमेंट करेगी। लेकिन जो नॉन बिजनेस एंटिटी है अगर वहाँ Reverse Charge नहीं आ रहा है तो वहाँ पे लॉयर को ये जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। अभी आप हाल फिलहाल इतना समझिए, आगे इसमें कई सारे रूल्स एक्सेप्शन वगैरह है वो हम जैसे जैसे आगे पढ़ेंगे इन सबको मैं कवर करते हुए चलूँगा और आपको और ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी।
उसके बाद आर्बिट्रेज। अब आर्बिट्रेज सर्विसेज क्या होती है, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ता है। तो आर्बिट्रेज सर्विस क्या होती है कि मान लीजिए कि ये दो पर्सन है और इन दोनों ने एक दूसरे से कोई कॉन्ट्रैक्ट किया था। अब इन दोनों के बीच जो ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को लेकर के आज के मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट था पाँच साल में, पाँच साल का, और उन्होंने आज ये कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। अब आगे के दो तीन साल बाद में इनके बीच में झगड़ा हो जाता है। अब ये झगड़ा जब होता है तो इनके पास दो ऑप्शन आता है, या तो ये कोर्ट में जा सकते हैं या ये बोल सकते हैं कि चलो यार अपन कोर्ट नहीं जाते हैं, कोर्ट में काफ़ी लंबी प्रोसीजर वगैरह हो जाती है, अपन दोनों मिल बैठ के किसी तीसरी पार्टी के पास बैठ करके ये मामला सुलझा लेते हैं। उसे बोला जाता है आर्बिट्रेज, जहाँ पे ये मामला सुलझाया जा रहा है। अब यहाँ पे जो वो मामला सुलझा रहा है, अगर वो उस पर वो उनकी हियरिंग कर रहा है, वो सारी चीज़ें अगर वो कर रहा है तो ऑफकोर्स वो पैसे लेगा। तो यहाँ पे जब भी आर्बिट्रेज अगर होता है और आर्बिट्रेज सर्विसेज अगर दी जाती है, तो अगर वो भाई टू नॉन बिजनेस एंटिटी दी जा रही है, यानी कि जो दो पर्सन है, अगर वो पर्सन है, यानी कि वो अगर पर्सनल झगड़ा है और उनका कोई बिजनेस वगैरह नहीं है, ऐसे सिचुएशन में जो आर्बिट्रेजर है वो उस पर जीएसटी का पेमेंट करेगा। लेकिन अगर वो बिजनेस एंटिटी को दी जा रही है तो बिजनेस एंटिटी rcm में इसका पेमेंट करेगी। फोर्थ नंबर पे आती है स्पॉन्सरशिप सर्विसेज। अब स्पॉन्सरशिप सर्विस क्या होती है, तो आपने कई बार देखा होगा कि जब क्रिकेट मैच देखा होगा, अब उस क्रिकेट मैच के दौरान कई बार यहाँ पे होर्डिंग्स लगी हुई होती है, है ना, चारों ओर बाउंड्री के, या फिर कई बार जो है ग्राउंड के अंदर भी कई बार यहाँ पे एड वगैरह आ जाते हैं। तो ये सारी स्पॉन्सरशिप होती है जहाँ पे आप उसको स्पॉन्सर करते हो, उस मैच को स्पॉन्सर करते हो और वहाँ पे आपको एडवर्टाइज दिखाने का राइट मिल जाता है। <clears throat> तो जब भी स्पॉन्सरशिप सर्विस दी जा रही है, तब अगर वो दी जा रही है टू बॉडी कॉर्पोरेट और टू पार्टनरशिप फर्म, तो ऐसे में बॉडी कॉर्पोरेट और पार्टनरशिप फर्म पे rcm की लाइबिलिटी आएगी, Reverse Charge में लाइबिलिटी आएगी। लेकिन अगर वो किसी और पर्सन को दी जा रही है टू एनी अदर, तो rcm की लाइबिलिटी नहीं आएगी। उसके बाद हम देखते हैं next, services by central government, state government और लोकल अथॉरिटी। अब ऐसे सिचुएशन में, सॉरी फॉर वेटिंग, हाँ, तो services by central government, state government और लोकल अथॉरिटी, तो ऐसे में हर बार जो जीएसटी का पेमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल अथॉरिटी नहीं करेगी, बल्कि उसका जीएसटी का पेमेंट हमें करना है, यानी कि जो पर्सन उसको रिसीव कर रहा है। बट यहाँ पे कुछ एक्सेप्शन है, यानी कि यहाँ हम क्या देखने वाले हैं कि हर बार जीएसटी की लाइबिलिटी किस पे आएगी, हमारे ऊपर, बट एक्सेप्ट these situations. तो वो सिचुएशन क्या है, वो है services by department of post, यानी कि जब आप स्पीड पोस्ट वगैरह करवाते हो तब वहाँ जीएसटी लगता है, और वहाँ जब जीएसटी लग रहा है उस जीएसटी का पेमेंट आपको डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे नहीं करना है, बल्कि गवर्नमेंट जो है वो खुद ही पे कर लेगी। उसके बाद आता है ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स और पैसेंजर, उसके अलावा है services in relation to an aircraft और वेसल, और उसके बाद है रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है, यानी कि जब रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी दी जाती है तब जीएसटी का पेमेंट आपको भी डायरेक्टली गवर्नमेंट को करना पड़ सकता है। कब? जब आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, यानी रजिस्टर्ड पर्सन अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी रेंट पे लेता है किससे, सेंट्रल गवर्नमेंट से, तो rcm के अंदर लाइबिलिटी आती है टू द रजिस्टर्ड पर्सन। उसके बाद अगर प्रमोटर, प्रमोटर किसका, जो बिल्डिंग डेवलपमेंट, ठीक है, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के जो प्रमोटर्स होते हैं जो उन्हें संभालते हैं, उन पे जीएसटी में लाइबिलिटी आएगी Reverse Charge में। कब? जब वो लॉन्ग टर्म लीज सर्विसेज ले रहे हैं मोर देन थर्टी ईयर्स। मान लीजिए जैसे कि ये आपकी ज़मीन है और अब आप प्रमोटर को लीज पे दे रहे हो, तो सप्लायर आप हो, रिसिपेंट कौन है, प्रमोटर है। अब थर्टी ईयर्स से ज़्यादा की लीज पे दे रहे हो तो सप्लायर आपको पैसा आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पे अब जीएसटी किसका किसको पे करना चाहिए, आप सप्लायर हो आपको पे करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे प्रमोटर को जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा डायरेक्ट डायरेक्ट गवर्नमेंट को। उसके अलावा डेवलपमेंट राइट अगर आप देते हो अपनी प्रॉपर्टी से रिलेटेड, तब भी प्रमोटर को ही डायरेक्टली जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। उसके बाद बात करते हैं डायरेक्टर। अब जो डायरेक्टर सर्विसेज है वहाँ पे अगर आप होल टाइम डायरेक्टर हो और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, तो यहाँ पे जो होल टाइम डायरेक्टर है वहाँ पे rcm लगेगा और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर में rcm नहीं लगेगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं, तीन सर्विसेज हमारे पास आती है कंटिन्यूटी में, तो उनको हम एक साथ देख लेते हैं यहाँ पे। तो अगर रिकवरी एजेंट की कोई सर्विसेज है तो चाहे वो बैंकिंग कंपनी ले या एनबीएफसी या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, यहाँ पे तीनों को क्या करना पड़ेगा, rcm में पेमेंट करना पड़ेगा। बैंकिंग रिकवरी एजेंट जो है वो लाइबिलिटी नहीं आएगी, उस पर लाइबिलिटी नहीं आएगी, रिकवरी एजेंट पे कोई लाइबिलिटी नहीं आएगी। बैंकिंग कंपनी या एनबीएफसी या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को rcm के अंदर पे करना पड़ेगा। उसके बाद अगर डायरेक्ट सेलिंग एजेंट देखे तो कोई बैंकिंग कंपनी या एनबीएफसी अगर डायरेक्ट सेलिंग एजेंट की सर्विसेज लेती है तो बैंकिंग कंपनी और एनबीएफसी को ही पे करना पड़ेगा। उसके अलावा बैंकिंग बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के अंदर बैंकिंग कंपनी को पे करना पड़ता है। अब अगर हम इसको पर्सन वाइज देखें तो बैंकिंग कंपनी चाहे रिकवरी एजेंट की सर्विस ले या डायरेक्ट सेलिंग एजेंट की ले या बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट की, तीनों सिचुएशन में बैंकिंग कंपनी को rcm के अंदर पे करना पड़ता है। एनबीएफसी को केवल दो सर्विसेज अप्लाई होती है, एक है रिकवरी एजेंट और दूसरा है डायरेक्ट सेलिंग एजेंट। लेकिन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को केवल एक सर्विस पे rcm लगता है, वो है रिकवरी एजेंट, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा इन तीनों सर्विसेज के बारे में। नेक्स्ट हम देखते हैं सिक्योरिटी सर्विसेज। तो सिक्योरिटी सर्विसेज के अंदर अगर सिक्योरिटी सर्विसेज किसी भी पर्सन के द्वारा यानी कि दी जा रही है बाई एनी पर्सन, तो वहाँ पे rcm लगेगा, लेकिन किसके द्वारा नहीं दी जानी चाहिए, बाई बॉडी कॉर्पोरेट। तो बॉडी कॉर्पोरेट के द्वारा अगर दी जा रही है तो खुद बॉडी कॉर्पोरेट ही सिक्योरिटी सर्विसेज के ऊपर जीएसटी का पेमेंट गवर्नमेंट को करेगी। जैसे सिक्योरिटी सर्विसेज का मतलब क्या हो गया, जो पर्सनल प्रोवाइड होते हैं, जो बॉडीगार्ड प्रोवाइड करवाते हैं, वो मान लीजिए कि सलमान खान है, अब अगर इन्हें चाहिए सिक्योरिटी सर्विस बॉडीगार्ड चाहिए, अब ये दो लोगों के पास जा सकते हैं, एक है बॉडी कॉर्पोरेट के पास और एक है कोई और पर्सन, ठीक है, अदर। तो अगर ये बॉडी कॉर्पोरेट के पास जाते हैं तो उस पर जो जीएसटी लगेगा इस सिक्योरिटी सर्विसेज पे, ये खुद बॉडी कॉर्पोरेट आगे गवर्नमेंट को पे कर देगी। लेकिन अगर कोई अदर्स के पास जाते हैं, क्योंकि ये सप्लायर है, तो यहाँ पे इस ये अदर पर्सन जो है वो गवर्नमेंट को पे नहीं करेगा, बल्कि सलमान खान के ऊपर ये लाइबिलिटी है कि वो जीएसटी का पेमेंट गवर्नमेंट को करे, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद बात करते हैं रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल। तो रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल के अंदर अगर कोई person renting of motor vehicle दे रहा है और बॉडी कॉर्पोरेट अगर दे रहा है, तो बॉडी कॉर्पोरेट अगर दे रहा है रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल तो यहाँ पे rcm नहीं आएगा। अब अगर कोई और पर्सन दे रहा है अदर देन बॉडी कॉर्पोरेट और वो भी किसी और पर्सन को दे रहा है, तब भी rcm नहीं आएगा। लेकिन अगर वो अदर पर्सन बॉडी कॉर्पोरेट को दे रहा है तब यहाँ पे rcm आएगा। जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक कार है, ठीक है, और ये एक इंडिविजुअल है, ठीक है। अगर आप ये कार किसी बॉडी कॉर्पोरेट यानी किसी कंपनी को दे रहे हो, जैसे ओला उबर हो गई, तो वहाँ पे rcm आएगा और बॉडी कॉर्पोरेट खुद इसके लिए लाइबल होगा। लेकिन अगर आप ये किसी और पर्सन को दे रहे हो तब वहाँ पे कोई भी लाइबिलिटी नहीं आएगी जीएसटी के अंदर, ठीक है। वो फिर फॉरवर्ड चार्ज के अंदर आपको ही पे करना पड़ेगा, उस पर्सन के ऊपर कोई लाइबिलिटी नहीं है। उसके बाद बात करते हैं स्टॉक लेंडिंग सर्विसेज, जो कि रिसेंटली ऐड हुई है। स्टॉक लेंडिंग के अंदर क्या होता है कि आप अपने स्टॉक जो है, शेयर्स जो है, वो किसी और पर्सन को उधार में दे देते हो। ऐसी सिचुएशन में भी जो लेंडर है उसके ऊपर नहीं आएगी, बल्कि जो बोरोवर है उसके ऊपर ये जीएसटी के अंदर लाइबिलिटी आएगी to the rcm, under the rcm, ठीक है। उसके बाद igst के अंदर हमने दो सर्विसेज देखी थी, उसको भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। एक सर्विस थी person located in non taxable territory, तो यानी कि मान लीजिए ये यूएसए है और ये हमारा प्यारा भारत इंडिया है। अब यहाँ से अगर कोई सर्विसेज दी जा रही है, तो अगर यहाँ से कोई सर्विसेज दी जा रही है इंडिया के अंदर पर्सन लोकेटेड इन, तो यहाँ पे जो इंडिया वाला पर्सन है उसके ऊपर लाइबिलिटी आएगी Reverse Charge के अंदर। और दूसरा दूसरा था कि जब यहाँ से मान लीजिए कोई गुड्स बेचा जा रहा है, ठीक है, और ये वेसल के ऊपर है, अगर है गुड्स है, ठीक है, वेसल के ऊपर गुड्स यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे ये वेसल की सर्विसेज ली जा रही है। अब इस सर्विसेज के ऊपर जीएसटी लगेगा, ठीक है, पहली बात तो क्योंकि ये इंडिया वाले पर्सन को दी जा रही है तो सर्विसेज लगेगा। अब जो सर्विसेज के ऊपर जीएसटी लगेगा, इस जीएसटी का पेमेंट भी जो इंडिया वाला पर्सन है वो करेगा, ना कि ये वाला पर्सन, ठीक है, यूएसए का पर्सन नहीं करेगा, बल्कि उस वेसल के ऊपर जो भाड़ा लग रहा है, जो फ्रेट लग रहा है, उस फ्रेट पे जो जीएसटी लगेगा, उस जीएसटी का पेमेंट कौन करेगा, इंडिया वाला पर्सन, किसको, डायरेक्ट गवर्नमेंट को, ठीक है। आई होप आपको ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई होगी। आज का वीडियो बस इतना ही रखते हैं। कल हम नाइन फोर यानी कि जब अनरजिस्टर्ड पर्सन रजिस्टर्ड पर्सन को Supply करता है तब rcm में क्या होता है, और नाइन फाइव यानी कि ई कॉमर्स ऑपरेटर, इन दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे और rcm का चैप्टर कल हम ओवर कर लेंगे। Thank you very much for listening us. Good day, good bye.